पुछ इताने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं क्या अनुभाव आपको मिला से नहीं बहुत हो इस बार बढ़िया वाकावरन है पंजाब में इस बार हमारे हाई कमांड ने जो फैसला लिया है कि हम अकेले लड़ेंगे और तेरा के तेरा सीट पर लड़ेंगे इससे भी हम हमें लाब हो रहा है कि पहली बार आज तक हम अकालियों के साथ ही चुनाव लड़ते थे और हम सिर्फ 3 शीट लड़ते थे इस बार 13 के 13 पर हम लोग पकेले चुनाव लड़ रहे हैं और मैं दावे के साथ के सकता हूं कि इस बार की जो पोजीशन है तो पंजाब में जो चत्तुस कोरनिया फाइट है, फॉरेंगल फाइट, तो फॉरेंगल फाइट में सबसे बड़ी पार्टी, भारतिय जन्ता पार्टी होगी, सबसे ज्यादा लोग सबा में पंजाब से बाजपा के सदस्य होगे, देखिए, किसानों का प्रोब्लेम में मानता हूँ, किसान और यूनियन अब दोनों अलग हो गए है, पंजाब का आम किसान, उसको कोई प्रोब्लेम नहीं है, यह सर्प यूनियन के लोग, किसानों के नाम पर, पॉलिटिस खेल रहे हैं, आज पंजाब में, पूरे किसान गाउं में, पिंड में, भारतिय जन्ता पार्टी के साथ है, इ मोदी जी से प्रसंड भी है, मोदी जी पर भरोसा भी है, कि पंजाब का भी तरक्की और देस की तरक्की सिर्फ मोदी जी कर सकते हैं, इसलिए और मोदी जी ने किसानों के लिए काफी काम किया है, और इसमें जो किसान संद्मा निदी, अब जो रुपया किसानों के खाते मे डारेक्ट जा रहा है पंजाब के किसान के भी खाते में जा रहा है किसान के लिए किसान के कुरुसी बजेट में इंफास्ट्रक्चर बढ़ाने के लिए इस बार लाखों करोडों रुपिया का खर्च बारतिय जन्ता परी की सरकार कर रही है किसान की आई दुगनी हो इसके ल इसको भी एक एक दाना MSP पर भारतिय जन्ता पार्टी की केंजर की सरकार खरीद रही है। इसे किसान को कोई प्रोब्लेम नहीं है। मैं किसान के यूनियन के नेताओं के भी कहना चाहता हूँ कि भाई आप लोग सिर्फ भारतिय जन्ता पार्टी को टार्गेट कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आप पॉलिटिकल एंगल से कर रहे हैं। आम हमारी जहां जहां सरकार रहे हैं स्टेट में। MSP के साथ हम एक्स्ट्रा बोनस भी देते हैं। तो पंजाब की सरकार क्यों नहीं दे रही हैं। आम आदमी पार्टी की सरकार क्यों नहीं दे रही हैं। उसका जवाब तो मंगो। इस बार भारी बारी सुई थी। काफी किसानों को नुक्सान हुआ। तो अभी तक नुकसानी का कोई मुआजा किसानों को मिला नहीं है। उसका भी जवाब दो, जवाब लो उनके पास। किसान थ्रस्त है। वेसे तो पुरी पंजाब की जनता थ्रस्त है। आम आदमी पाइटीन की सरकार ने जनता के साथ दोखा बाजी किये, ठगा है, जुठे बादे पुरे नहीं हुए, जनता भी अब ठक गई है, अब एक ही आसा का कीरन मोदी जी है, और मोदी जी को प्रजान मंत्री बनाने के लिए इस बार पंजाब में तेरा के तेरा सीक्वल भारतिय जनता पाटी अच्छा प्रदसन करेंगी। देखे, देखे, आम आदमी पार्टी की सरकार बाने बाजी कर रही है, अपनी जिम्यवारी वो दुसरे पर ठौप रहे हैं, आम आदमी पार्टी की ही लो एन ओर्डर की जिम्यवारी है, आम आदमी पार्टी की जिम्यवारी है कि यहां का बिद्नेस, यहां के इंडिस्ट् किसानों के लिए भी उन्होंने कुछ नहीं किया है कि सिर्फ बाने बाजी ए इसके सिवा कुछ नहीं देखिए केजरिवाल का पूरा नकाब उतर गया है केजरिवाल उसके जो आरोप हैं और उसके जिरबतारी हुई है अभी भी वह बेल पर है वो एक तारीक उनको वापस जेल में जाना है वो आरोब जो उन पर है उसका जवाब दे केजरीवाल उनकी जब गिरब तारी हुई तब भी पंजाब में कुछ नहीं था और वो बेल पर आये तो अभी भी कुछ नहीं है उसका पूरा नकाब उतर गया है केजरीवाल भरस्टाचारी है ऐसे लोग मान गए